असलाब अलेकूम मैं फर्जाना रूए असलाब और आप मुझे देख रहे हैं इस वाक्ति में चैनल पर दोस्तों नौशी गीलानी ने कहा था कुछ नहीं चाहिए तुझसे ऐ मेरी उम्रे रवा मेरा बच्पन, मेरे जुगनू, मेरी गुडिया लादे लेकिन दोस्तों यहां जिस बच्ची का तसकरा है वो ना बच्पन मांग रही है, ना गुडिया मांग रही है ना जुगनू की तलाश में है, उसे चाहिए तो वो शक्स चाहिए जो इस दुनिया में उसे लाने का बाइस मना है यसे वालित कहते हैं, जिसे बाब कहते हैं, वो अपना बाब मांग रही है, किससे अर्बाम अथियास से, जो लोग इस दर्थ को, इस नन्दी बच्ची के दर्थ को समझते हैं, वो अपने ना माठों से दूआ को होते हैं कि जन्दल जन्द इसका बाब इसे मिल जाए ये बच्ची जो अपने वालदें की सबसे बड़ी है बैन भाईों में सबसे बड़ी है लेकिन फिर भी ये अपनी उम्र के हिसाफ से बहुत छोटी है इसने बागाईदा अर्बाब इख्यार को कमजोर सी तहरीर में लिखा है कि उसे अपना बाब चाहिए वो इतना लिखना जानती है और वो लिख रही है ये बच्ची कमसिनी में भी इस बात को समझ रही है कि तहरीर की भी कोई अहमेद होती है इसलिए वो एक खत तहरीर कर रही है हर बाब इख्यार को तबच्चो दिलाने के लिए कि उसे अपना लापता बाब चाहिए इसलिए कि हर शाम वो अपने बाब को हर रात वो अपने बाब को घर में दाखिल होता हुआ देखती थी और हर सुख वो घर से निकलता हुआ देखती थी सारा दिन वो अपने बाब को मीडिया पर बोलते हुए कुफटकू करते हुए देखती रहती थी मगर अब वो इससे महरूम हो गई है या महरूम कर दे गई है वो मांग रही है अपने बाब को कि वो बता रही है बाब एक प्यार को उसका चोटा भाई जिद कर रहा है कि मैं उस वक्त तक खाना नहीं खाऊंगा जब तक कि उसके वालिद उसके सामने ना आ जाये इद आने वाली है वो बच्चा या आरजू रखता है गुदिष्टा बरसों की तरह वो अपने वालिद के साथ पुर्बानी के लिए जान में खरीद ने जायेगा बच्चों को ये शौक किस कदर होता है किस तरह वो पूरे साल अपने दिलों में ये शौक पालते है इद आ बाप को लापता लोगों की फहरिस्त में शामिल किया है। उन लोगों ने जिनका वो नाम लेकर मुखादिब कर रही है। अपने खत में जो एक खुला खत उसमें तहरीर किया है। इस खत को लिखे वे कई दिन हो गए। खुद को एक बच्चा समझ के उस बच्ची के मसले को अपना मसला समझ के उस बच्ची के दार्गुक्ता बाप का monet में समझ कर वोड़ करें तो फीर क्या वी इती पे द्रवाजे की हर दस्तक पे हर आहट पे रखे के हूए मतजि मुन्दिन के शएद इस नसकी हो दस्तक पे उसका वाफ आगिया हो इस लाबताः बाब स्याबी के लिए अदालतों में चक्कर काट रहा है नातवा शक्स अपने सारी जिन्दकी की कमाई को यू लुपता हुआ देख रहा है खुदाना खास्ता तो वह परिशान है वह एक अकेला बाप है लेकिन इस एक बाप के पीछे जो उसका बेटा लापता है चार बच्चे है जो उसके मुंदजर है यह सही वालिद अपने पोते पोतियों को देख कर अपने गम को कम करता होगा कि इन बच्चों का गम उससे भी सिवा है दोस्तों गोर करने का मकाम है यहां कोई नौजवान नहीं है यहां छोटे नन्ने मासूं बच्चे और उन बच्चों का एक बु बच्चों का दुक है यह दर्द बहुत सिवा है यह मांग रही है अपने बाप को इसे इसका बाप ला दू खुदारा इसे कबाब लाके दे दो ये बच्ची इसलिए मांग रही है आपको इसलिए खत लिख लिख रही है कि इसको मालूम है कि आप लोग ये काम कर सकते हैं आप लोगों के लिए ये काम ममकिन है वो उमीद का दिया जलाए बैठी है उसे पता है कि उसका बात दुनिया पे मौज़ूद है. इसलिए वो आर्ष समाग रही है. दोस्तों, इस एक लूप्ते पर गोड़ कीजिए, जो लोग दुनियां मौज़ूद नहीं होते हैं, उन पर सबर कर लिया जाता है, उन पर सबर आजाता है. लोग यही नहीं पता हो क के वह भी किन नहीं ये इंतिहाई अंदू कसम काव हुता है अजीशुर्त हे हे नहां कह सकते हैं नहां कह सकते हैं नह combination کے सिकते हैं नहन जिंदकी की दुआ दे अच्छा की बलंदी की दूआ कर सकते यो समझ जेजिए कि ना दिन-दिन होता है ना राध राध होती ए लेकिन बच्छों को यकीन है कि उनका बाप माचूद है दुन्या इनकी नजों से दूर हैं इस रिय meno से गूर हैं इसासत में कुछ लोग माचूद है जो इनके बाप को इने वापस दिला सकते हैं इसलिए वो दर्खास कर रही है इनकी दर्खास पर वो लोग जरूर अमल करें जिनके फिद्मत में ये बच्ची दर्खास पेश कर रही है और वो लोग जिस दर्खास को सुन रहे हैं इसके लिए इसके बाप की बापसे के लिए जरूर दौा करें अंकल चीफ जिस्टिस, अंकल वजीर आज़म और अंकल चीफ और आर्मी स्टाफ मैं इम्रान रियास खान की बड़ी बेटी हूँ और सेवंथ लास की स्टूडेंट हूँ मैं, मेरे बेहन भाई, मेरी मामा और दादादी उन सब को बहुत मिस्स करते हैं खास तोर पर मेरा सबसे चोटा भाई अब्दिल्ला हम सब को खाना खाते वक्त बहुत तंग करता है और रोना शुरू करते हैं कि मैं बाबा के हाथ से खाना खाऊंगा और बाबा के साथ जाते और कब मैं कुर्वानी का जानवर खरीदूँगा आप हमें हमारे बाबा ला दे मैं और मेरे बेहन भई अल्दावियां से स्पेशल दुआ करेंगे बाबा की जान बाबा की भाइन बच्चों के लिए उनके वालदानी सब कुछ होते है वो इन ही रिष्टों के जरिए तमाम तालुकात को चाहे वो खुदा का हो चाहे वो मा का हो चाहे वो बाब का हो समझते हैं अगर बीच में आप जैसे अरबाब अख्यार और आप जैसे बासर शक्सियात आ जाए तो फिर ये कोई अच्छी बात नहीं होती बच्चों को खुशी चाहे खेर चाहे खेर चाहे खेर लोना चाहे इन्हें दुख ना दे और दुख भी ऐसा के माबाप मेंसे किसी एक को छ्षीन कर रियास्ट बच्चों को तहफूज फराख करती हैं बच्चों को उनके बच्चों से नहीं च्हिना करती है वापस कीजिए इसका बाप इसे बाप इसका लाके दे दीजे अब बहुत दिन हो गए इन बच्चों के जहनों में रियासत का खौफ ना बिठाइए ये इमरान रियास खान के चार बच्चे रियासत के खौफ में मुब्तला ना हो अगर ये रियास्त की खौफ में मुब्तला हो गए तो बागे बच्चे भी इस खौफ में मुब्तला हो जाएंगे अपने बच्चों को खौफ जदा होने से बचाएए ये आपका और आपके मुल्क का रोशन मुस्तबिन है